कपास की खेती में पिंक बॉलवॉर्म एक बहुत ही बड़ी समस्या है, जिसे गुलाबी इल्ली कीट भी कहा जाता है। पिंक बॉलवर्म का साइंटिफिक नाम पेक्टिनोफोरा गॉसिपिएला है। यह कपास की लगभग हर प्रजाति पर आक्रमण करने में सक्षम है और यह सबसे ज्यादा चरम सीमे पर बुवाई के 90 दिन बाद होता है। इसके लक्षण हैं प्रभावित फूल का गुलाब के आकार के हो जाना, एक बॉल में एक से अधिक लार्वा छेदने और काटने से दिखाई देना, प्रभावित कलियां एवं पिस्टिल का समय से पहले ही झड़ जाना एवं आधे अधूरे खुलना, लार्वा आने के बाद बीजकोषों पर छोटे-छोटे छेद स्पष्ट रूप से दिखाई देना, प्रभावित भुट्टों के अंदर बीज क्षतिग्रस्त हो जाना जिससे रेशे की गुणवत्ता कम हो जाती है। फेरोमोन ट्रैप बुआई के 40 से 50 दिन बाद फेरोमोन ट्रैप लगाना चाहिए। एक हेक्टेयर में पाँच जाल लगाना आवश्यक है, जो कपास के फसल से कम से कम एक फीट ऊपर होना चाहिए और जैसे-जैसे पेड़ की ऊंचाई बढ़ती है, जाल की ऊंचाई भी बढ़नी चाहिए। यदि आठ या आठ से अधिक वयस्क लगातार तीन दिनों तक पकड़े जाते हैं तो 40 जाल हेक्टेयर लगाएं। गुलाबी इल्ली का मुख्य प्रकोप फसल की बुआई के 90 दिन बाद शुरू होता है, लेकिन इस बार इसकी शुरुआत बहुत पहले हो गई है। यदि 100 में से 10 फूल रोजेट गुलाब के आकार के हों तो इनमें से आप किसी भी कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं। लार्गो 180 से 200 मिलीलीटर प्रति एकड़, कवर लिक्विड 60 मिलीलीटर प्रति एकड़, मार्कर 320 मिलीलीटर प्रति एकड़, सुपरकिलर चौंसठ से 112 मिलीलीटर प्रति एकड़, ई एम वन छिहत्तर से अट्ठासी ग्राम प्रति एकड़।